हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम शशिकला कनौजिया है। आई होप आप सब घर पे ठीक होंगे। और आज की वीडियो के अंदर हम कवर करने जा रहे हैं TPA Act 1872 का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक गिफ्ट, जो सेक्शन 122 से लेके 129 तक डिफाइंड है। इसको हम लाइन से पढ़ेंगे। आप अपनी बेयर एक्ट अपने साथ रखिए, अपना पेन अपने साथ रखिए, जो भी मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगी आप उस पर टिक मारते जाइएगा। स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। तो गिफ्ट क्या होता है, सबसे पहले हम गिफ्ट के बारे में बताएंगे। मैं आपको ओवरव्यू दे देती हूँ। गिफ्ट होता क्या है। गिफ्ट का मतलब होता है कि कोई चीज़ आप किसी को दे रहे हो पर विदाउट विदाउट कॉन्सिडरेशन। जैसे कि मान लो मैं, मेरी एक फ्रेंड है, मैंने उसको अपना मतलब पर्स दे दिया, तो ये एक गिफ्ट है। तो इसमें दो पर्सन होते हैं। सबसे पहले जो गिफ्ट देने वाला होता है, जो गिफ्ट देने वाला होता है उसको हम डोनर बोलते हैं, जो गिफ्ट एक्सेप्ट करता है उसको हम डोनी बोलते हैं। हम इस टीपी एक्ट के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे कि कौन से गिफ्ट ऐसे होते हैं जिनको रजिस्टर करवाना कंपलसरी होता है, कौन से ऐसे गिफ्ट होते हैं जिनको रजिस्टर करवाना कंपलसरी नहीं होता है। तो इसमें और भी हम पढ़ेंगे कि ऑनरस गिफ्ट क्या होता है, और भी बहुत सारी चीज़ें पढ़ेंगे। और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है टीपीए के अंदर, और ये एग्जाम्स में भी आता है, ये जुडिशरी में आता है, क्लैट के एग्जाम में आता है, इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम स्टार्ट करते हैं। आप अपने बेयर एक्ट साथ में रखिए, मैं रीड करते जाऊंगी, आप भी अपने बेयर एक्ट में देखते रहना। सेक्शन 122 गिफ्ट का डिफाइन डेफिनेशन दे रखा है। Gift is the transfer of certain existing movable और immovable property made voluntarily and without consideration by one person called the donor to another called the donee, the accepted by और बिहाफ ऑफ द डोनी। इसमें क्या सबसे पहले इसेंशियल एलिमेंट्स क्या बता रखा है? सबसे पहले इसेंशियल एलिमेंट बता रखा है गिफ्ट का कि ट्रांसफर होना चाहिए। ट्रांसफर क्या होना चाहिए? वो सर्टेन एग्जिस्टिंग, मतलब वो एग्जिस्ट हो, आप फ्यूचर पे नहीं बोल सकते हो, आपको एग्जिस्ट हो, वो चीज़ एग्जिस्ट होनी चाहिए, चाहे वो मूवेबल प्रॉपर्टी हो चाहे वो इमूवेबल प्रॉपर्टी हो। और वॉलेंटरीली, किसी के दबाव में आके वो गिफ्ट ना दे, वॉलेंटरीली वो खुद करें, विदाउट कॉन्सिडरेशन, किसी से कॉन्सिडरेशन ना ले। हमने कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के अंदर कॉन्सिडरेशन पढ़ा था कि कॉन्सिडरेशन का मतलब क्या होता है। कंसिडरेशन का मतलब होता है कि किसी चीज़ टू डू समथिंग, जैसे कि मैंने आपको पेन दिया, मैंने आपको पेन दिया तो आप मेरे को इसके बदले पैसे दे रहे हो, तो हम ये होता है कॉन्सिडरेशन। तो जो कॉन्ट्रैक्ट के अंदर हम पूरा डिटेल में उसको पढ़, हमने पढ़ रखा है, आपको पता भी होगा। आ, तो अब यहाँ पर पढ़ते हैं, विदाउट कॉन्सिडरेशन होना चाहिए by one person the called donee, donor, मैंने वही बताया था, जिस, जिसके द्वारा दिया जा रहा है वो डोनर कहलाएगा, जिसके द्वारा एक्सेप्ट किया जा रहा है उसको डोनी कहेंगे। डोनी के बिहाफ पर कोई और भी उसको एक्सेप्ट कर सकता है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें हमने कि पहला पढ़ा कि ट्रांसफर होना चाहिए प्री एग्जिस्टिंग, मतलब वो सामान जो मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टी है वो एग्जिस्ट में हो। सेकेंड is आप मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टी दोनों कर सकते हो। थर्ड वॉलेंटरीली होना चाहिए। फोर्थ विदाउट कंसिडरेशन होना चाहिए। फिर डोनर डोनी की डेफिनेशन बता रखी है। फिर ये भी बता रखा है कि डोनी कौन होना चाहिए, डोनी के बिहाफ पर भी वो ले सकता है। अब इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट इसका अब नीचे बता रखा है acceptance when to be made. Such acceptance must be made during the life time of the donor and while he is still capable of giving. जो डोनर है वो अपने लाइफ टाइम के टाइम पर ही वो दे। जैसे कि मान लो मैंने एक विल बना दी कि मेरे मरने के बाद मेरी प्रॉपर्टी उसको होगी, तो वो विल है, वो गिफ्ट नहीं कहलाएगा। मैं जिंदा हूँ और मैं जिंदा होने के टाइम पर ही किसी को कुछ दे रही हूँ, उसको हम गिफ्ट बोलेंगे। तो ये क्या होना चाहिए, during the life time of the donor होना चाहिए। और इसमें एक चीज़ और है कि वो कैपेबल होना चाहिए गिफ्ट देने के लिए, ठीक है। ऐसा नहीं एक छोटा सा बच्चा है वो प्रॉपर्टी किसी और के नाप, किसी और को प्रॉपर्टी का कागज़ दिया है तो उसको हम गिफ्ट बोलेंगे एज अ गिफ्ट, तो वो गिफ्ट नहीं है, कैपेबल होना चाहिए वो person. If the donee dies before acceptance the gift is void. अगर डोनी की डेथ, जैसे कि मान लो मैं हूँ, मेरे को ना ए के मतलब ए मैं हूँ, बी कोई और है, मुझे बी के बर्थडे पर ना उसको गिफ्ट देना था, तो मैंने पूरा सोचा था, मैंने उस डॉक्यूमेंट को रजिस्टर भी करवा लिया, सब कुछ करवा लिया। जब मैं वहाँ पर गई तो उस बी की क्या होती है, डेथ हो जाती है, बी की डेथ हो जाती है गिफ्ट देने लेने से पहले, उसने एक्सेप्ट नहीं किया, उससे पहले उसकी डेथ हो जाती है, तो इस गिफ्ट को क्या बोला जाएगा, वॉइड बोला जाएगा। अब हम पढ़ेंगे 123 सेक्शन जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ट्रांसफर how affected, कि ट्रांसफर कब इफेक्टेड में आएगा। इसमें for the purpose of making a gift of immovable property the transfer must be effected by registered instrument signed by or on behalf of the donor and attested by at least two witnesses. इसमें बता रखा है कि इफेक्ट में वो कैसे आएगा, कोई काम हम करते तो वो इफेक्ट में कैसे आता है। तो इसमें सबसे पहले बोल रखा है अगर गिफ्ट हम कुछ कर रहे हैं वो इमूवेबल प्रॉपर्टी है तो उसको रजिस्टर करवाना कंपलसरी है। रजिस्टर करवाने जो करवाएँगे उसके बाद साइन होना चाहिए डोनर का, साइन बाय और on behalf of the donor, donor के बिहाफ पर भी कोई और कर सकता है या डोनर को साइन करना है, और टू विटनेस होने चाहिए, दो विटनेस होने चाहिए इसके अंदर। ऐसे आप नीचे पढ़ोगे इमूवेबल प्रॉपर्टी का पढ़ोगे तो इसमें लिखा हुआ है for the purpose of making a gift of movable property the transfer may be effected either by or register instrument signed as aforesaid or by delivery. Such delivery may be made in same way as good sold may be delivered. अगर आप मूवेबल प्रॉपर्टी को गिफ्ट करते हो, अगर आपने डिलीवर भी कर दिया तो उसको हम गिफ्ट मानेंगे। आपकी मर्जी है कि वो चीज़ आप रजिस्टर करवाओ या ना करवाओ, तो इसमें कोई कंपलसरी नहीं है, बट इमूवेबल प्रॉपर्टी के अंदर कंपलसरी होता है। अब हम पढ़ेंगे 124। 124 बहुत इंपॉर्टेंट है और इजी भी है क्योंकि हमने 122 के अंदर ये पढ़ लिया था कि एग्जिस्ट में होना चाहिए वो प्रॉपर्टी। अब यहाँ पर बोल रखा है gift of existing and future property. Existing property तो हमारा वैलिड होगा, बट क्या हम फ्यूचर प्रॉपर्टी को एज अ गिफ्ट कर सकते हैं? नहीं कर सकते। ये सेक्शन 122 के अंदर पूरा मतलब बता ही रखा है, तो ये भी वही है।
अब हमारा है gift, gift to several of whom one does not accept. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको समझें। जैसे कि मैं हूँ, मुझे ए बी सी तीन पर्सन है, तीन पर्सन को मुझे कुछ गिफ्ट करना है, ठीक है। मैंने एक जो भी मेरे को गिफ्ट करना हो, या चाहे वो मूवेबल प्रॉपर्टी हो या इमूवेबल प्रॉपर्टी हो, जब मैंने गिफ्ट किया तो ए और बी ने तो उसको एक्सेप्ट कर लिया, बट सी ने एक्सेप्ट नहीं किया। तो क्या ये प्रॉपर्टी, मतलब मेरे को प्रॉपर्टी के कागज ही इन तीनों को देने थे, तो क्या ये वैलिड गिफ्ट हुआ? क्योंकि डी ने तो एक्सेप्ट नहीं किया और मेरे को एक ही चीज़ इन तीनों को देनी थी, तो क्या ये गिफ्ट हुआ? हाँ, ये गिफ्ट हुआ। ए और बी ने इसको एक्सेप्ट किया तो उनके साथ ये गिफ्ट वैलिड है, बट डी के साथ वो चीज़ वैलिड नहीं होगी क्योंकि डी ने उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया है। तो इसमें यही बोल रखा है, a gift of thing of two और मोर डोनी, जब एक और सॉरी दो और दो से ज़्यादा डोनीज हों, of whom one does not accept, उसमें से एक एक्सेप्ट ना करे, इट्स वॉइड, तो वो वॉइड हो जाएगा। As to the interest which he would have taken had his had he accepted, और जो एक्सेप्ट कर रहा है उसको हम गिफ्ट बोलेंगे कि वो गिफ्ट हो गया है। 126 क्या है, when gift may be suspended और रिवोक। गिफ्ट कब सस्पेंड होगा कब रिवोक होगा, ये हमें कंडीशनल गिफ्ट के बारे में बताता है। इसका एक मैं इलस्ट्रेशन आपको पहले इलस्ट्रेशन बताती हूँ, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा ये। A gives a field to B, reserving to himself with B assent the right to take back the field in case B and his descendant die before A. B dies without descendant in A's lifetime. A may take back the field. A gives a field to B. A जो है इसमें ये बता रखा है जो A है वो B को एक फील्ड देता है गिफ्ट के तौर पे, और वो ये कंडीशन लगाता है कि अगर तुम्हारी मौत या तुम्हारे डिसेंडेंट की जो मौत होती है वो मेरे डेथ से पहले हो जाती है, मतलब मैं मेरे मरने से पहले हो जाती है, तो ये जो प्रॉपर्टी है मुझे दोबारा बैक मिल जाएगी। तो हम कंडीशनल गिफ्ट भी लगा सकते हैं। इसके अंदर एक बात और भी है, जैसे कि इसमें ना आप, आप पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा। इसमें लिखा हुआ है the donor and donee may agree that on the happening of any specified event, कोई हैपनिंग हो स्पेसिफाइड इवेंट पे उस पर कोई कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है, but which does not depend on the will of the donor. जैसे कि मान लो मैंने ए जो है इसमें बताती हूँ आपको, ए ने फील्ड दिया अपना बी को, और मैं ये उस पर ये कंडीशन लगा दूँ कि इस फील्ड पे आपको ओनली क्रॉप्स उगाना, आपको घर नहीं बनाना, आप कुछ नहीं करना, तो क्या ये गिफ्ट हुआ? ऐसे कंडीशंस नहीं लगा सकता है डोनर, तो उसको एक्सेप्शंस यहाँ पर बोला गया हुआ है, और बाकी जो हमारा सब चीज़ है वो वैलिड है। आगे भी पढ़ते हैं, शैल बी सस्पेंडेड और रिवोक, सस्पेंडेड और revoke, but a gift with the parties agree shall be revocable wholly और in part at the mere will of the donor is void wholly or in part as the case may be. A gift may also be revoked in any of the cases save want of failure consideration which it were be a contract it might be resigned, save a forced gift cannot be revoked. Nothing contained in this section shall be deemed to affect the right of transferee for consideration without notice.
तो इसके अंदर इतना ही बोल रखा है कि जो डोनर है वो कंडीशंस नहीं लगा सकता है, और इस वाले सेक्शन को हम कंडीशनल भी बोलते हैं कि अगर पूछा है, पूछेगा आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि कंडीशनल गिफ्ट किसके अंदर बता रखा है, किस सेक्शन के अंदर, तो 126 के अंदर। 127 क्या होता है, ऑनरस गिफ्ट। ऑनरस गिफ्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑनरस गिफ्ट मतलब होता है कि हम किसी को गिफ्ट दे रहे हैं प्लस में लाइबिलिटीज भी दे रहे हैं। जैसे कि मान लो मेरी एक ए प्रॉपर्टी है, मैंने ए प्रॉपर्टी अपनी देनी है बी को, तो उस पर कुछ मतलब लोन है, कुछ लोन है, तो मैं कहूँगी एज अ गिफ्ट मैं आपको दे रही हूँ, तो उसको वो लाइबिलिटी जो लोन पे करना है वो भी उसके पास वो चली जाएगी। इसको हम कहते हैं ऑनरस गिफ्ट। पढ़ते हैं, where a gift is in the form of single transfer to the same person of several thing. यहाँ पर जो सिंगल ट्रांसफर है, जैसे कि मान लो मेरे पास दो प्रॉपर्टी है, बिल्कुल टच में है, बिल्कुल टच में, जैसे कि एक प्रॉपर्टी यहाँ पर है और एक प्रॉपर्टी जस्ट यहाँ पर है, तो इन दोनों प्रॉपर्टी अटैच में है और मैं ये दोनों प्रॉपर्टी एज अ गिफ्ट किसी को दे रही हूँ। तो एज अ गिफ्ट जब मैं दोनों दे रही हूँ, ये इस प्रॉपर्टी पे तो कोई लाइबिलिटी कोई लोन नहीं, बट इस प्रॉपर्टी पे लोन है। जब मैं गिफ्ट दे रही हूँ तो जो डोनी है वो दोनों को एक्सेप्ट करेगा साथ में, आइदर वो एक सिंगल को एक्सेप्ट नहीं कर सकता कि मुझे ये लाइबिलिटी वाला मत दो, मुझे बिना लाइबिलिटी वाला दे दो, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं सिंगल ट्रांसफर। अगर मान लो मेरे को ट्रांसफर करनी है अपनी, मेरे पास ये दो प्रॉपर्टी है, मैं अलग-अलग रजिस्टर डीड मतलब रजिस्टर करवा रही हूँ उसको, मैं दोनों को अलग-अलग तरीके से गिफ्ट दे रही हूँ, मैं इसको भी गिफ्ट दे रही हूँ अलग से, आपको इसको भी दे रही हूँ, तो आप दोनों के ऊपर है कि किस चीज़ को वो एक्सेप्ट करे। जब मैं अलग-अलग दे रही हूँ तो वो अलग-अलग एक्सेप्ट कर सकता है, बट जब मैं साथ में दे रही हूँ तो उसे साथ में एक्सेप्ट करना है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है where a gift is in the form of two or more separate and independent transfer. जब दो गिफ्ट, जैसे कि दो और दो से ज़्यादा सेपरेट गिफ्ट हो और वो इंडिपेंडेंट हो, तो टू the एक ही पर्सन को आपको देना। जैसे कि ए के पास दो प्रॉपर्टी है, दोनों प्रॉपर्टी ठीक है, एक पे लाइबिलिटी एक पे लाइबिलिटी नहीं है, पर वो दोनों सेपरेट ही ए बी को देना चाहता है, तो बी के पास ऑप्शन होता है कि वो किसको एक्सेप्ट करे और किसको रिफ्यूज करे। तो of several things, the donee is at the liberty of the to accept one of them and refuse the other, although the former may be beneficial and the latter onerous. ठीक है, अब है ऑनरस का एक बता रखा है, onerous gift to disqualified, a donee not competent to contract. एक जो डोनी है वो कॉम्पिटेंट नहीं है कॉन्ट्रैक्ट के लिए, and accepting property burden by an obligation is not bound by his acceptance, but it if after becoming competent to contract and being aware of the obligation he retain the property give, he becomes so bound. जैसे कि मान लो यहाँ पर डोनी के ऊपर कोई बाउंडेशन नहीं है कि उसको एक्सेप्ट ही करना है, बट अगर उसने एक्सेप्ट कर लिया है तो उसके, उसको उस लाइबिलिटी को भी कंप्लीट करना पड़ेगा।
जैसे कि यहाँ पर एक वो है इल्यूस्ट्रेशन है, A having a lease for a term of year of house at a rent which he and his representatives are bound to pay during the, the term and which is more than the house can be let for, gives to be the lease and also a separate and independent transaction. A sum of money be refused to accept the lease, he does not by this refusal forfeit the money. अब हम पढ़ेंगे सेक्शन 128 यूनिवर्सल डोनी क्या होता है। तो इसमें यही है होल प्रॉपर्टी, यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट वर्ड है whole property. Subject to the provision of section 127 where a gift consist of the donor whole property, the donee is penalty liable for all the debt due by and liabilities of the donor at the time of the gift to the extent to the property compromise therein. तो यूनिवर्सल डोनी के अंदर यही है कि वो कोई भी चीज़ अगर दे रहा है तो वो पूरे होली एक्सेप्ट करेगा उस चीज़ को और उसको लाइबिलिटी, उस लाइबिलिटी को भी कंप्लीट करेगा। वन वन ट्वेंटी नाइन बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो TPA Act है वो मोहम्मद लॉ, मुझे मुस्लिम लॉ मतलब मुस्लिम पर्सन पे एप्लीकेबल नहीं करेगा क्योंकि उनके ऊपर हिबा एप्लीकेबल करता है। और यहाँ पर है nothing in this chapter relate to gift of the movable property made in contemplation of death और shall be deemed to affect any rule of Muhammad law. सबसे पहले तो कंटेम्पलेशन ऑफ डेथ बोल रखा है, जिसका मतलब ये है जैसे कि मान लो मैं ए हूँ, मेरे पास प्रॉपर्टी है और मेरे, मेरा मतलब कोई भी कोई है नहीं आगे पीछे और मेरे को लगता है कि मेरी डेथ होने वाली है तो मैं अपनी प्रॉपर्टी बी को गिफ्ट के तौर पे देने वाली हूँ। जैसे कि मेरे को डर है अभी कि मैं मर जाऊंगी, बट मेरा इलाज चलता है, सब कुछ चलता है, मैं ठीक हूँ, ठीक हो जाती हूँ, मतलब मैंने गिफ्ट दे दिया किसी बी को। ए ने कंटेम्पलेशन ऑफ डेथ का मतलब यही होता है कि डर के कारण किसी को गिफ्ट दे दिया हो और उसके बाद वो पर्सन ठीक हो गया हो तो वो अपनी उस गिफ्ट को वापस भी ले सकता है। तो इसका जो सेक्शन 129 है वो यही है। I hope आपको TPA का जो गिफ्ट है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। Thank you. ऐसे और भी वीडियोस को पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, कमेंट करके मुझे बताएं। मुझे ये भी बताइए कि आपको किस टॉपिक पे, पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियोस चाहिए। Thank you.